ipl 2024 शुरू होने से पहले अगर हम भारतीय टीम की तेज गेंदबाजी विभाग पर नजर डालते तो वहां पर भैया जसप्रीत बुमराह एक नाम थे जो कि भारतीय टीम को लीड करते, उनका जाना तय था, पुख्ता था। उसके अलावा अन्य विकल्पों में मोहम्मद Siraj, ArshdeepSingh, आवेश खान थे। और भैया यह भी लगभग तय था कि Mohammed Siraj second leading pacer होंगे भारतीय टीम के लिए, बुमराह का साथ देते हुए T20 World Cup में दिखेंगे, क्योंकि उनका उदय बहुत बेहतरीन तरीके से हुआ, ओडीआई में बहुत बेहतरीन तरीके से छाप छोड़ते हुए नजर आ रहे थे और डेथ ओवर्स में भी अच्छी गेंदबाजी कर रहे थे। लेकिन फिर जैसे जैसे ipl आगे बढ़ा है, ipl का कारवां आगे बढ़ा है, सिलसिला आगे बढ़ा है, वहां पर अब इन तेज गेंदबाजों पर जो कि लगभग कंफर्म थे कि जाएंगे ही जाएंगे, मोहम्मद शमी की चोट चोटिल हो जाने के बाद, उनके World Cup से बाहर हो जाने के बाद यह था कि Mohammed Siraj second leading pacer होंगे, थर्ड पे ArshdeepSingh का नाम आएगा और बैकअप के तौर पे आवेश खान रहेंगे। लेकिन इन तेज गेंदबाजों के अगर हम ipl के प्रदर्शन पर नजर डालें तो गुरु इनका प्रदर्शन देखकर बहुत हैरानगी होती है। और सबसे बड़ी समस्या यह बनकर सामने आती है कि अगर इन तेज गेंदबाजों को बैक किया जाएगा, इन तेज गेंदबाजों को World Cup में लेकर जाया जाएगा, तो भारतीय टीम का लुटिया डूबना तय है, बेड़ा गर्क होना तय है, क्योंकि इनमें दमखम नहीं है, इनमें काबिलियत नहीं है, ये डेथ ओवर के स्पेशलिस्ट नहीं है। फिर जैसे मुंबई इंडियंस में बुमराह अकेले पड़ गए हैं, वैसे भारतीय टीम में भी बुमराह अकेले पड़ जाएंगे। बुमराह के प्रदर्शन को अगर हम छोड़ दें, बाकी तेज गेंदबाजों के प्रदर्शन पर नजर डालें, खासकर मोहम्मद Siraj के तेज गेंदबाजी प्रदर्शन पर नजर डालें, तो वो तो भयावह स्थिति है। इस हाल फिलहाल मोहम्मद Siraj RCB टीम में भी जगह नहीं बना पा रहे हैं, उनको वहां से भी बैठाया जा रहा है। यह समस्या का विषय है, यह समस्या का सबब है। रोहित काफी चिंतित हैं, अजीत अगरकर चिंतित हैं और बात करें तो RahulDravid की भी चिंताएं बढ़ती हुई नजर आ रही हैं, क्योंकि जो उनका सेकंड लीडिंग पेसर है जिसका नाम मोहम्मद Siraj है, वो ipl में बहुत बुरे दौर से गुजर रहे हैं। उनको एटविल बल्लेबाज चौके और छक्के जड़ते हुए दिख रहे हैं, इंप्रेसिव गेंदबाजी नहीं हो रही है। और सबसे बड़ी बात, सबसे खास बात, form is temporary, class is permanent, लेकिन क्लास भी मोहम्मद Siraj में नहीं दिख रहा है। डेथ ओवर्स में वेरिएशंस उनके पास नहीं नजर आ रहे हैं। ऐसा नहीं है कि वो वेरिएशंस का ट्राई कर रहे हैं, पिट जा रहे हैं। वेरिएशंस नाम, वेरिएशंस के नाम पर नीलबटा सन्नाटा है। एक वाइड यॉर्कर्स वो फेंकना जानते हैं, उसके अलावा डेथ ओवर्स में वो गेंदबाजी करने लायक गेंदबाज भी नजर नहीं आते हैं। ये है ipl 2024 में उनके आंकड़े, सात मुकाबले पांच विकेट, तिरपन दशमलव आठ का औसत है। ये देख सकते हैं कितनी दयनीय स्थिति है और दस दशमलव तीन पांच का इकोनॉमी रेट। इसी तरीके का कुछ औसत है ArshdeepSingh का, वैसा ही आवेश खान का प्रदर्शन है। किसी भी तेज गेंदबाजी ने प्रभावित नहीं किया है, किसी ने ऐसा नहीं दिखाया कि ये बुमराह का साथी हो सकता है, ये बुमराह का साथ निभा सकता है। लेकिन जो भारतीय टीम के लिए, भारतीय कप्तान के लिए, भारतीय कोच के लिए सबसे सुखद खबर है वो ये है कि भारतीय युवा टैलेंट ने अपना हुनर, अपनी काबिलियत, अपना वर्चस्व ipl 2024 में जमाया हुआ है। और चार ऐसे गेंदबाज हैं ipl 2024 में जो World Cup में जगह बना सकते हैं, जो Siraj को बाहर छटका सकते हैं, जो कि आवेश खान के लिए काल साबित हो सकते हैं, अर्शदीप पर भी तलवार लटका सकते हैं, उनकी जगह बन सकती है। हालांकि अर्शदीप और आवेश बहुत खतरे में नहीं है, लेकिन Siraj का स्थान खतरे में है। और ये जो चार युवा गेंदबाज हैं जिन्होंने छाप छोड़ा है, जिन्होंने जिन्होंने प्रभावित किया है, वो Siraj का स्थान ले सकते हैं। और हम यही देखने, इसी बात पर चर्चा करने यहां पर आए हैं कि कौन से ऐसे चार गेंदबाज हैं जिन्होंने काफी प्रभावित किया अपने प्रदर्शन के दम पर, जिन पर निगाहें हैं बीसीसीआई की। सिलेक्शन मीटिंग में डिस्कशन होगा, चर्चा होगा और कैसे वो World Cup की टीम में भारतीय टीम के लिए उपयोगी साबित हो सकते हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी व्यूवर्स से यही आग्रह है, यही अनुरोध है कि अगर आपको हमारे अपडेट्स पसंद आते हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, हाँ फेसबुक पेज पे आप वीडियो देख रहे हो तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिएगा। कमेंट सेक्शन में कमेंट आपका आ जाना चाहिए कि इन चार में से कौन मोहम्मद Siraj का जगह ले सकता है। सबसे पहले सबसे बड़े खिलाड़ी की बात करते हैं जो इस वक्त सबसे ज्यादा चर्चा में है, वो है MayankYadav. शायद MayankYadav का फिटनेस आड़े नहीं आया होता तो इनका चुना जाना भी तय था, लेकिन दो मैच में प्रदर्शन करने के बाद MayankYadav आउट ऑफ फिट, मतलब फिटनेस इशू से जूझने लगे, वो अभी तक रिकवर नहीं कर पाए हैं और ये समस्या रहेगी उनको चुन, चुनते वक्त। अन्यथा MayankYadav का जाना T20WorldCup में तय था, क्योंकि उन्होंने अपने तेज गति से सबको डराया था। उससे भी बड़ी बात और खास बात, ये तेज गति के साथ अपने लाइन लेंथ पर भी नियंत्रण रख रहे थे, कंट्रोल था इनका और इनके प्रदर्शन से आप दे सक, देख सकते हैं। तीन मुकाबले छह विकेट, नौ का एवरेज, छह का इकोनॉमी रेट, इतने बेहतरीन किसी का प्रदर्शन नहीं आया। इससे बड़ा बड़ी बात इनका इंपैक्ट रहा है जितने मुकाबले खेले हैं लखनऊ सुपर जायंट्स के लिए, हारे हुए मुकाबले लखनऊ को जिताए हैं। तो ये MayankYadav का चुना जाना लगभग तय था और अभी भी ये समीकरण में रहेंगे। हालांकि फिटनेस कॉज ऑफ कंसर्न रहेगा, इशू रहेगा, लेकिन बीसीसीआई सिलेक्शन मीटिंग में इनकी चर्चा होगी, इन पर गहन मंथन होगा, फिर उसके बाद चीजें आगे बढ़ेंगी। बात करें दूसरे खिलाड़ी की जिसने प्रभावित किया है, युवा खिलाड़ी, वो है harsitrana। अगर हम भारतीय तेज गेंदबाजी विभाग पर नजर डालें, गौर फरमाएं, पूरी लिस्ट ऊपर से नीचे तक देखेंगे तो वहां पर इनसे बेहतर बुमराह के अलावा कोई स्लोअर वंस नहीं फेंक पाया। इन्होंने बहुत प्रभावित किया है डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करके। मिचेल स्टार्क से बहुत बेहतर harsitrana दिखे हैं, ऐसे ऐसे मुकाबले हारे हुए केकेआर को जिताए हैं। और सबसे बड़ी बात और खास बात, ये जितने भी मुकाबले खेले हैं वो सब बल्लेबाजों वाले पिचों पर खेले हैं, जहां पर 280 बने हुए हैं, जहां पर 237 बने हुए हैं, जहां इनकी टीम 223 बनाती है, वहां पर इन्होंने छाप छोड़ा हुआ है, विकेट निकाला हुआ है, स्लोअर वंस का बहुत बेहतरीन इस्तेमाल किया हुआ है, डेथ ओवर्स में गेंदबाजी की है, पावर प्ले ओवर में गेंदबाजी की है और स्लोअर वंस के मामले में ये बुमराह के बाद दूसरे नंबर पे हैं भारतीय टीम की गेंदबाजी विभाग में। तो harsitrana ने भी प्रभावित किया है। छह मुकाबले नौ विकेट, बीस दशमलव पांच छह का औसत है, यानी कि बीस रन इक्कीस रन खर्च करके ये विकेट निकाल लेते हैं। विकेट टेकिंग गेंदबाज हैं harsitrana।
वहीं तीसरे गेंदबाज पर नजर डालें तो वह है KhaleelAhmed. दिल्ली कैपिटल्स से पिछले संस्करण में भी खालील ने प्रभावित किया था, इस संस्करण में भी प्रभावित किया है, बहुत छाप छोड़े हैं, विकेट टेकिंग ऑप्शंस लेकर आते हैं, ये कारगर हो सकते हैं पावर प्ले के ओवरों में दिल्ली भारतीय टीम के लिए। वहां पर ये लेफ्ट आर्म पेसर है भैया, उससे बड़ी बात कि भारतीय टीम को थोड़ा सा वेरिएशन चाहिए होता है, लेफ्ट आर्म पेसर्स इनके पास कमी है तो वो KhaleelAhmed उसकी पूर्ति कर सकते हैं। ये भी रडार पर हैं, अगर इनके ऊपर चर्चा होगी, रोहित का दिमाग ठनकेगा तो भैया Siraj को ये भी रिप्लेस कर सकते हैं। इनके पास अंतर्राष्ट्रीय पटल पर खेलने का अनुभव है, उसे भी बड़ी बात और खास बात है विकेट टेकिंग ऑप्शन लेकर आते हैं। पावर प्ले में आपके लिए दो से तीन ओवर की गेंदबाजी KhaleelAhmed कर, कर सकते हैं, स्विंग कराएंगे। आठ मुकाबलों में दस विकेट, अट्ठाईस का इनका औसत है और ipl 2024 में छाप इन्होंने छोड़ा है। वहीं अगर हम चौथे गेंदबाज की बात करें तो वो sandeepsharma है। हालांकि मुकाबले बहुत कम खेले हैं, सैंपल साइज बहुत कम है, लेकिन sandeepsharma के रहने से क्या खासियत आएगी, डेथ ओवर्स की गेंदबाजी इनकी सही हो जाएगी। Sandeep Sharma even swing, out swing, in swing दोनों कराने की काबिलियत रखते हैं और डेथ ओवर्स में इनका इंप्रूवमेंट हुआ इस संस्करण में, विकेट निकालते हुए नजर आ रहे हैं। हाल फिलहाल की बात करें तो मुंबई के खिलाफ फाइफर लिया था, अपना बेस्ट फिगर ipl के संस्करण का दिया था, ipl 2024 का सबसे बेहतरीन फिगर करके दिया और इन्होंने पूरा मुकाबला अपने दम पर मुंबई इंडियंस के खिलाफ पलटा था। तो इनकी जो डेथ ओवर्स का स्किल है ये भारतीय टीम के लिए कारगर हो सकता है, इसके कारण ये लाइमलाइट में आए हैं, चर्चा इनके ऊपर भी होगी और बहुत बेहतर दिखे हैं। हम Siraj की बात करें या फिर अर्शदीप की बात करें, आवेश की बात करें, sandeepsharma बहुत प्रभावित करते हुए नजर आए हैं। अगर इनके आंकड़े पर नजर डालें तो तीन मुकाबले छह विकेट, बारह दशमलव छह सात का औसत और इकोनॉमी रेट छह दशमलव नौ एक का है। तो इन चार भारतीय युवा गेंदबाजों ने बहुत छाप छोड़ा है, बहुत प्रभावित किया है और इनमें से कोई ना कोई एक भारतीय टीम के World Cup टीम में जगह बना सकता है, मोहम्मद Siraj की छुट्टी करा सकता है, वहीं अर्शदीप और आवेश पर भी तलवार लटक सकता है। कमेंट सेक्शन में कमेंट डाल दीजिएगा कि आपके हिसाब से कौन सा ऐसा खिलाड़ी है, कौन सा ऐसा गेंदबाज है इनमें से जो World Cup टीम में भारतीय टीम में जगह बना सकता है। मिलते हैं अगली रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।